जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है मनीष और आप देख रहे हैं the army boy YouTube channel. आज हम डिस्कस करेंगे इंडियन आर्मी एग्जाम का एक और प्रैक्टिस सेट, जो कि हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर तीन है। तो आज मैं जितने भी क्वेश्चन करूंगा आपके आने वाले इंडियन आर्मी एग्जाम के लिए, वो सभी प्रश्न जो है बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। बिना टाइम वेस्ट करने सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं और एग्जाम से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन रहता है तो आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। इस नंबर पर आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। हमारा सबसे पहला क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन नंबर एक है, भारत में मुद्रा या फिर करेंसी की छपाई डैश के द्वारा की जाती है। तो भारत में मुद्रा की छपाई जो है आपका भारतीय रिजर्व बैंक जो है वह मुद्रा की छपाई करता है, या फिर आरबीआई, ठीक है, आरबीआई जो है ये आपका मुद्रा की छपाई करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन नंबर दो है, अरुणाचल प्रदेश राज्य की राजधानी है। तो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है आपकी ईटानगर। क्वेश्चन आता है, मणिपुर की राजधानी क्या है? मणिपुर की राजधानी आपकी इम्फाल है। शिलोंग जो है ये किस राज्य की राजधानी है? शिलोंग जो है ये आपकी मेघालय की राजधानी है। क्वेश्चन नंबर तीन आपका आता है, डैश ने सती प्रथा के उन्मूलन में अभूतपूर्व योगदान दिया था। तो सती प्रथा से संबंधित जो व्यक्ति का नाम आता है वो है राजा राममोहन राय ने। राजा राममोहन राय ने सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है कि सती प्रथा पर प्रतिबंध कब लगा था? तो अठारह सौ उनतीस में जो है Lord William Bentinck, Lord William Bentinck के समय जो है वो सती प्रथा पर प्रतिबंध लगा था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन नंबर चार है, इंडियन सुपर लीग भारत में डैश के खेल को प्रोत्साहित देने के लिए एक प्रयास है। तो इंडियन सुपर लीग जो है ये किस खेल से संबंधित है? इंडियन सुपर लीग जो है आपकी फुटबॉल से संबंधित है और कबड्डी से आपकी प्रो कबड्डी जो आती है ये संबंधित है और क्रिकेट से जो है आपकी आईपीएल जो है ये क्रिकेट से संबंधित है और आईपीएल की फुल फॉर्म जो होती है वो इंडियन प्रीमियर लीग होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन नंबर पांच है, डैश माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली भारत की प्रथम महिला थी। तो बचेंद्री पाल जो थी ये माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली भारत की प्रथम महिला थी। क्वेश्चन आपका आता है, ओलंपिक में पहला पदक जीतने वाली महिला कौन थी या फिर भारतीय महिला कौन थी? तो कर्ण मल्लेश्वरी जी थी, ठीक है, कर्ण मल्लेश्वरी जो थी ये माउंट आपके ओलंपिक में जीतने वाली, ओलंपिक में मेडल जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है कि सुप्रीम कोर्ट की पहली मुख्य न्यायाधीश कौन थी? तो सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश जो थी आपकी फातिमा बीबी थी।
क्वेश्चन नंबर छह आपका आता है, भारत में आने वाले प्रथम ईसाई धर्म प्रचारक कौन थे? तो सेंट थॉमस जो थे, ठीक है, सेंट थॉमस जो थे ये भारत में आने वाले प्रथम ईसाई धर्म प्रचारक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन नंबर सात है, प्रदूषण नियंत्रण के लिए ऑड इवन पॉलिसी प्रायोगिक तौर पर 1 जनवरी से 15 जनवरी 2016 तक डैश में लागू की गई थी। तो ऑड इवन पॉलिसी जो है ये कहाँ लागू की गई थी? ये आपकी दिल्ली में शुरू की गई थी। या फिर क्वेश्चन ऐसे बन के आता है कि प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए ऑड इवन पॉलिसी को शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन था? तो दिल्ली आपका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन नंबर आठ है, वर्तमान में फारस को किस नाम से जाना जाता है? तो ईरान को, ठीक है, ईरान को फारस के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, मद्रास का युद्ध कब हुआ था? तो मद्रास का जो युद्ध हुआ था वो आपका 1746 में मद्रास का युद्ध हुआ था। क्वेश्चन नंबर 10 आपका आता है, श्री वेंकटेश्वर स्वामी वन्यजीव अभयारण्य डैश में स्थित है। तो श्री वेंकटेश्वर स्वामी वन्यजीव अभयारण्य जो है ये आपका आंध्र प्रदेश में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर 11 है, भारतीय योजना आयोग का गठन डैश में हुआ था। तो भारतीय योजना आयोग का जो गठन हुआ था वो आपका 1950 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन नंबर 12 है, भारत में योजना आयोग को भंग कर 1 जनवरी 2015 से की किस नए आयोग की स्थापना की गई थी? तो जो आपका भारत में योजना आयोग था जिसकी स्थापना 1950 में हुई थी, जिसे 1 जनवरी 2015 को जो है वो समाप्त कर दिया गया था और 1 जनवरी 2015 में योजना आयोग को या फिर योजना आयोग के बदले जो है वो कौन सी योजना शुरू की गई थी? तो नीति आयोग जो है वो शुरू की गई थी योजना आयोग के बदले। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है, श्री अटल बिहारी वाजपेयी तथा मदन मोहन मालवीय को 2015 में भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान डैश प्राप्त हुआ था। तो भारत का जो सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है वो आपका भारत रत्न है। क्वेश्चन आपका ये बन के आता है कि अटल बिहारी वाजपेयी की समाधि का नाम क्या है? तो अटल बिहारी की जो समाधि है उसका नाम सदैव अटल है। ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, मेजर ध्यानचंद राष्ट्रीय स्टेडियम डैश में स्थित है। तो मेजर ध्यानचंद राष्ट्रीय स्टेडियम जो है ये आपका कहाँ पड़ता है? ये आपका दिल्ली में पड़ता है। और क्वेश्चन इस तरह भी पूछा जाता है कि मेजर ध्यानचंद राष्ट्रीय स्टेडियम जो है ये किस खेल से संबंधित है? तो मेजर ध्यानचंद जो थे ये आपके हॉकी से संबंधित थे और इनका हॉकी का ही स्टेडियम बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्न में से कौन सा समाचार पत्र भारत का एक प्रमुख अंग्रेजी समाचार पत्र है? तो यहाँ पर बात हो रही है भारत का एक प्रमुख समाचार पत्र। आज तक एक न्यूज चैनल है, सहारा आपका एक ब्रांड है, दैनिक भास्कर, ठीक है, दैनिक भास्कर जो है एक न्यूज़पेपर है जो कि आपका हिंदी में आता है। तो टाइम्स ऑफ इंडिया, ठीक है, टाइम्स ऑफ इंडिया जो है एक भारत का प्रमुख अंग्रेजी समाचार पत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्टार्ट होते हैं जनरल साइंस के, ये क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं। जनरल साइंस का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन नंबर सोलह है, ओजोन का रासायनिक सूत्र होता है। तो ओजोन का जो रासायनिक सूत्र होता है वो आपका ओ थ्री होता है, ठीक है। ओजोन का रासायनिक सूत्र आपका होता है ओ थ्री और एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सूखे हुए किशमिश पानी में डालने पर फूल जाते हैं, यह दर्शाते हैं कि बाह्य विलयन अति प्रसारी है, ठीक है। सूखे हुए जो किशमिश होते हैं पानी में फूल जाते हैं, ये क्या दर्शाते हैं? ये दर्शाते हैं कि बाह्य विलयन अति प्रसारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है डेसिबल एक डैश होता है। डेसिबल जो होता है ये क्या होता है? तो डेसिबल आपका ध्वनि के स्तर का मापक होता है। ध्वनि की स्तर, ध्वनि जो मापी जाती है वो डेसिबल में मापी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, डैश तापमान पर सेंटीग्रेड तथा फारेनहाइट पैमाने का मान एक समान होता है। तो आपका सेंटीग्रेड और फारेनहाइट जो होता है वो किसमें समान होता है? माइनस फोर्टी डिग्री पर जो होता है ये दोनों समान होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है चुंबकीय क्षेत्र है। चुंबकीय क्षेत्र जो होता है ये क्या होता है? चुंबकीय क्षेत्र जो होता है एक प्रकार की सदिश राशि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्न में से किस उत्प्रेरक की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण होता है? तो या फिर क्वेश्चन आपका आता है, पौधों में प्रकाश संश्लेषण जो है वो किसके कारण होता है? तो हरे पौधे की पत्तियों में उपस्थित क्लोरोफिल के कारण जो है प्रकाश संश्लेषण होता है। और सीधा या फिर एग्जाम में पूछा जाता है कि पौधों में जो प्रकाश संश्लेषण होता है वो किसके कारण होता है? क्लोरोफिल के कारण प्रकाश संश्लेषण आपका होता है, या फिर हरित लवण के कारण प्रकाश संश्लेषण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा ऊर्जा के नवीकरणीय स्रोत का उदाहरण है, यानी नवीकरणीय स्रोत जिसे फिर से यूज किया जा सकता है। तो सौर ऊर्जा जो होती है एक प्रकार की नवीकरणीय स्रोत है, ठीक है, जो खत्म नहीं होती, ठीक है। कोयला, पेट्रोल और ये आपके सारे पेड़ जो होते हैं ये कभी ना कभी खत्म होने वाली वस्तुएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, रासायनिक ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है। तो आपकी रासायनिक ऊर्जा जो है वो यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है। मानव शरीर जो है ये रासायनिक ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। डायनेमो की बात करें, डायनेमो जो होता है आपका यांत्रिक ऊर्जा को, ये आपका किस ऊर्जा में बदलता है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। फिर आपका आता है विद्युत मोटर। विद्युत मोटर जो होती है ये विद्युत ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलता है, ये विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। यानी डायनेमो जो है या फिर डायनेमो का उल्टा कार्य कौन करता है, विद्युत मोटर करता है। फिर आपका आता है विद्युत सेल। विद्युत सेल जो होता है ये रासायनिक ऊर्जा को, ठीक है, रासायनिक ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलता है, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है पी वी इक्वल टू स्थिरांक, ठीक है, पी वी इक्वल टू स्थिर स्थिरांक, ठीक है, स्थिरांक, ये कौन सी इक्वेशन है या फिर कौन सा नियम है, ये आपका बॉयल्स का नियम है। पी वी इक्वल टू स्थिर, ठीक है, स्थिरांक, स्थिरांक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है सोडियम कार्बोनेट आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है। तो आपका सोडियम कार्बोनेट जो होता है ये धोने का सोडा होता है, और धोने के सोडे का जो रासायनिक सूत्र है वो क्या होता है, ये आपका N A two C O three dot ten H two O जो होता है, ये पूरा फार्मूला जो होता है, ये पूरा सूत्र जो होता है वो सोडियम कार्बोनेट का होता है। और एग्जामिनर आपको पता क्या करता है, ऑप्शन नंबर ए में आपसो आपको दे देगा N A two C O three और ऑप्शन नंबर डी में जाके देगा N A two C O three dot ten H two O, ठीक है। फॉर्मूला पूरा आपको याद रखना है, ठीक है। अगर आपको यही आएगा N A two C O three, ठीक है, N A two C O three, तो यही सही होगा। अगर आपको पूरे ऑप्शन में ये दोनों दिखते हैं तो ये पूरा जो होता है, ठीक है, ये पूरा फॉर्मूला जो होता है ये सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है खाने का सोडा। खाने के सोडे का जो रासायनिक नाम होता है वो सोडियम बाइकार्बोनेट होता है, और खाने के सोडे का जो रासायनिक सूत्र होता है वो आपका N A H C O three जो होता है ये खाने के सोडे का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है पानी की बूंदों के गोल होने का कारण है। तो पानी की जो बूंदें होती हैं वो पृष्ठीय तनाव के कारण गोल होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है एंजाइम डैश होता है। तो एंजाइम जो होता है एक प्रकार का प्रोटीन होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एंजाइम जो होता है एक प्रकार का प्रोटीन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, डेंड्राइट्स किसमें पाए जाते हैं? डेंड्राइट्स जो होते हैं किसमें पाए जाते हैं? ये न्यूरॉन में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन नंबर उनतीस है, विद्युत ऊर्जा का सबसे ज्यादा उपयोग डैश प्राप्त करने में किया जाता है। तो विद्युत का जो सबसे ज्यादा प्रयोग किया जाता है वो क्या प्राप्त करने में किया जाता है? ऊष्मा, मैकेनिकल कार्य और प्रकाश, ठीक है। मैकेनिकल कार्य, प्रकाश और ऊष्मा, इन सभी का प्रयोग जो है, ठीक है, इन सभी में जो है विद्युत का सबसे ज्यादा प्रयोग किया जाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है पृथ्वी पर जी का मान होता है। पृथ्वी पर जी का मान जो होता है वो कितना होता है? तो जी का मान 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर जो होता है वो पृथ्वी पर जी का मान होता है। और पृथ्वी पर जी का मान शून्य कब होता है? तो जी का मान जो होता है वो पृथ्वी के सेंटर में जो होता है वो शून्य मान होता है जी का, और ध्रुवों पर जो होता है वो सर्वाधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे आते हैं रीजनिंग के क्वेश्चन आते हैं, और रीजनिंग का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन जो आता है वो है ई एफ, ठीक है, ए एफ जो है वो सिक्स है, जी एच आपका नाइन है, आई जे जो है आपका पंद्रह है और के एल जो है आपका क्या है चौबीस है, ठीक है। ई के बाद आपका एफ आता है, ये भी सही है, जी के बाद आपका एच आता है, ये भी सही है, आई के बाद जे आता है, ठीक है, आई के बाद जे आता है, ये भी सही है, और के के बाद आपका एल आता है, ठीक है। तो ऑप्शन में आपको देखना है कि जो है किसके बाद क्या आता है, ठीक है। एम के बाद एन आता है, ये भी सही है, एम के बाद एन आता है, ये भी सही है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी आपका होता है एम के बाद एन आता है, ये भी सही है, और एम के बाद ओ नहीं आता तो ऑप्शन नंबर डी हो ही नहीं सकता, ठीक है। फिर आपका आता है छः, नौ, पंद्रह और चौबीस, इसमें आपको अंतर देखना है, ठीक है, इनमें क्या अंतर है। तो इनमें जो अंतर है, ठीक है, यहाँ आपका तीन का गैप है, फिर आपका छः का गैप है, फिर आपका नौ का गैप है, ठीक है। आगे कितने का आएगा, यहाँ तीन हो रही है, यहाँ छः हो रही है, यहाँ नौ हो रही है, और आगे तीन बढ़ जाएगा, कितना हो जाएगा बारह, और चौबीस में बारह प्लस करोगे तो छत्तीस होता है, तो एम एन छत्तीस होगा, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है सही रहेगा। नेक्स्ट आपका आता है क्वेश्चन है बारह सौ पचास, दो सौ पचास, पचास और दस, ठीक है, इसमें क्या अंतर है, ठीक है, बारह सौ पचास को भाग करोगे पचास पाँच से, ठीक है, दो सौ पचास होता है, ठीक है, दो सौ पचास को भाग करोगे पाँच से तो पचास होता है, और पचास को भाग करोगे पाँच से दस होता है, और दस को भाग करोगे पाँच से तो दो आएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है सही रहेगा, यानी सभी को जो है आपको दो दो से पाँच पाँच से भाग करना है, यानी काट देना है। नेक्स्ट आपका आता है कि हॉस्पिटल के लिए कूट भाषा लिखी गई है, ठीक है। तो हॉस्पिटल के लिए ये नंबरिंग लिखी हुई है, तो आपको पोर्टल, ठीक है, P O S T A L की कोडिंग करनी है, ठीक है। और आपको इसकी कोडिंग जो है यहाँ से देख कर करनी है, ठीक है। आपका पी को क्या लिख रहा है, ठीक है, ऑप्शन नंबर चार में, ठीक है, ऑप्शन नंबर चार में पी आपका आता है सात, ठीक है। फिर आपका आता है ओ, ओ जो है नंबर दो पर है, नंबर दो पर आपका दो है, एस आपका आता है नंबर तीन पर, और नंबर तीन पर क्या है पाँच, ठीक है। नंबर तीन पर क्या है आपका, नंबर तीन पर आपका क्या है पाँच। फिर आपका आता है टी, टी जो है यहाँ पर कितना आता है सेकंड लास्ट नंबर थर्ड पर, थर्ड पर क्या है आपका सिक्स, ठीक है, टी का आपका सिक्स आ गया। फिर आपका ए, ए के लिए क्या होगा आपका, ए के लिए जो है वो एक दिया हुआ है। फिर आपका एल आता है, ए के लिए आपका आठ दिया होता है, यानी नंबरिंग क्या आई आपकी सात दो पाँच छः एक आठ, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है सही रहेगा, ठीक है, बहत्तर छप्पन अठारह। नेक्स्ट आपका आता है, बोलता है ये श्रृंखला जो है आपको मैच करनी है, बालक, व्यवसाय, विवाह, नवजात या फिर शिक्षा। तो दिमाग लाइए पहले क्या होगा, तो सबसे पहले जो आपका होगा वो आपका नवजात शिशु होगा, ठीक है। सबसे पहले नवजात शिशु होता है, फिर वो बालक बनेगा, ठीक है, फिर वो शिक्षा प्राप्त करेगा, फिर वो अपना व्यवसाय खोलेगा, ठीक है, नंबर चार पर, और व्यवसाय के बाद जो है वो शादी कर लेगा। तो कौन सा होगा नंबर, ठीक है, चार, नंबर चार जो है आपका पहले पर आएगा, ठीक है। नंबर चार कहाँ आ रहा है, यहाँ पर नंबर चार यहाँ पहले पर आ रहा है, यहाँ पहले पर आ रहा है। फिर आपका कौन सा नंबर दो पर आता है, नंबर एक जो है नंबर दो पर आ रहा है, ठीक है। तो नंबर दो ये हो नहीं सकता, ठीक है, नंबर दो पर ये एक आ रहा है, ठीक है, नंबर तीन पर, ठीक है, नंबर तीन पर पाँच आ रहा है, नंबर चार पर आपका दो आ रहा है, नंबर पाँच पर जो है आपका तीन आ रहा है, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है सही है। नेक्स्ट आता है कि कुर्स बढ़ई जो है वो कुर्सी से संबंधित है, ठीक है, बढ़ई जो है आपकी कुर्सी से संबंधित है आपकी राजगीर, राजगीर जो है ये किससे संबंधित है, तो राजगीर जो है आपका दीवार से संबंधित है, ठीक है। फिर से बोल देता हूँ, बढ़ई जो है आपकी कुर्सी से संबंधित है, राजगीर जो है आपका दीवार से संबंधित होगा। मैथ का सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, इक्वेशन आपको जो है x की वैल्यू यहाँ पर ज्ञात करनी है। अगर आपको कभी भी ब्रैकेट दिया हुआ, ठीक है, डबल ब्रैकेट दिया हुआ, तो, तो ब्रैकेट के अंदर जो होती है उसे आपको सबसे पहले सॉल्व करना है। तो ये दो एक्स प्लस दो ये तो सॉल्व होगी नहीं, ठीक है। उसके बाद एक और ब्रैकेट है जो कि इससे मल्टीप्लाई होगी, तो दो एक्स प्लस दो into x plus three. इसे सॉल्व करोगे, किस तरह सॉल्व करोगे, सबसे पहले दो एक्स को आप जो है इस दूसरी साइड जो है इसके साथ जो है मल्टीप्लाई कर दो, तो ये आपका दो एक्स गुणा दो करो, एक्स से गुणा करोगे तो आपका आ जाएगा एक्स दो एक्स की पावर दो। फिर आपका दो एक्स को गुणा करोगे तीन से आपका आ जाएगा छः एक्स। फिर आपका इस साइड जो है वो दो है, फिर इस दो को जो आप मल्टीप्लाई करोगे x प्लस तीन से, ठीक है, दो को गुणा करोगे x से तो ये आपका x दो एक्स आ जाएगा, और दो को गुणा करोगे तीन से तो ये प्लस छः आ जाएगा, और यहाँ पर प्लस की वैल्यू थी, यहाँ पर प्लस ही रहेगा। अब आपका क्या आता है, आप आपका जो है वो सिक्स और सिक्स एक्स और दो एक्स जो है ये आपका प्लस हो जाता है, तो आपका ये कितना हो जाएगा, आपका आठ एक्स हो जाएगा। तो आपके पास वैल्यू क्या गई, सॉल्व आपने ब्रैकेट सॉल्व करे तो वैल्यू क्या आ गई, दो एक्स प्लस आठ एक्स प्लस सिक्स, ठीक है। उसके बाद जो है ब्रैकेट है और प्लस आठ है, ठीक है, प्लस आठ है। आपको पता है ब्रैकेट के बाद अगर प्लस होगा या माइनस हो तो ब्रैकेट की कोई वैल्यू नहीं होती, तो ब्रैकेट जो है आपका क्या हो जाएगा, ब्रैकेट आपका ओपन ही हो जाएगा। फिर आपका ब्रैकेट ओपन हो गया तो उसके बाद आपका प्लस है, ठीक है, छः और आठ जो है प्लस हो जाएंगे, कितने हो जाएंगे, चौदह हो जाएंगे। तो एक साइड की वैल्यू आपके पास आ गई, क्या आ गई, दो एक्स की पावर दो प्लस आठ एक्स प्लस चौदह। अब आप दूसरी साइड सॉल्व दूसरी साइड सॉल्व करो, दो एक्स को मल्टीप्लाई करोगे, दो दो एक्स को मल्टीप्लाई करोगे आप एक्स प्लस पाँच से, तो आपका आ जाएगा दो एक्स की पावर दो प्लस पाँच दूनी दस एक्स। तो दो एक्स को हमने मल्टीप्लाई करा तो हमारे पास वैल्यू क्या आ गई, दो एक्स की पावर दो प्लस दस एक्स। अब एक को आपको गुणा करना है एक्स प्लस पाँच से, तो एक को एक्स से गुणा करोगे तो आपका एक एक्स ही रहेगा, और एक को गुणा करोगे पाँच से तो आपके पाँच ही रहेंगे। अब प्लस क्या होता है इसमें, दस एक्स और एक एक्स जो है वो दोनों प्लस हो जाते हैं, तो आपके पास क्या बन जाएगा, दो एक्स की पावर दो प्लस ग्यारह एक्स प्लस पाँच। तो दोनों साइड की वैल्यू हमारे पता है, दोनों की वैल्यू देखो क्या आती है, आठ प्लस चौदह, ठीक है, यहाँ पर एक्स था और दूसरी साइड था आपका दो एक्स की पावर दो प्लस ग्यारह एक्स, ठीक है, ग्यारह एक्स प्लस पाँच। तो दो एक्स की पावर दो और दो एक्स की पावर दो यहाँ कट जाएंगे, ठीक है, ग्यारह एक्स में से आठ एक्स निकाल दो, तीन एक्स आपके पास आगे, चौदह में से पाँच निकाल दो, ठीक है, चौदह में से पाँच निकाल दो तो आपके पास कितना जाएगा, नौ आपके पास आ जाएगा, ठीक है, दूसरी साइड आपके पास नौ जो आ जाएगा। तो x की वैल्यू आप निकाल सकते हो, x की वैल्यू आ जाएगी नौ बटा तीन, तीन को आपको काट दोगे नौ से तो x की वैल्यू कितनी जाएगी, x की वैल्यू आपके पास तीन आ जाएगी, ठीक है, नौ को तीन से काटोगे तो तीन ही आपके पास आएगा, तो तीन जैसे आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, बोलता है दस किलोमीटर में कितने मिलीमीटर होते हैं। तो सबसे पहले आपको देखना है एक किलोमीटर में कितने मिलीमीटर होते हैं। एक किलोमीटर में आपके दस लाख मिलीमीटर होते हैं और दस लाख के साथ कितनी जीरो लगती हैं, दस लाख से साथ जो है वह तीन छः जीरो आपकी लगती हैं। तो दस लाख का आपको ज्ञात करना है तो दस का दस का एक जीरो जो है एक और बढ़ जाएगा, तो आपके पास जीरो कितनी हो जाएगी, सात जीरो हो जाएंगी। और आपको जो आंसर है वो आपकी दस की पावर में दिया हुआ है। तो जीरो देख ले, जीरो कितने आपके पास, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो दस की पावर कितना हो जाएगा, दस की पावर आपकी सात हो जाएगा। जितनी जीरो होंगी उतनी ही पावर आएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका आता है, क्वेश्चन है अजय और विजय की आयु का अनुपात तीन अनुपात चार है, पाँच साल बाद उनकी आयु का अनुपात चार अनुपात पाँच हो जाता है, तो विजय की वर्तमान आयु आपको ज्ञात करनी है। तो अनुपात का मतलब होता है बटा, ठीक है, तीन अनुपात बटा चार अनुपात इनकी वर्तमान आयु है। और पाँच साल बाद, ठीक है, पाँच पाँच साल बाद, ठीक है, दोनों में पाँच पाँच प्लस आपका हो जाएगा, इनकी आयु का अनुपात जो है कितना हो जाता है, चार अनुपात पाँच होता जाता है, ठीक है। ये जो है इसके बराबर है, ठीक है, ये आयु जो है इसके बराबर है, तो ये दोनों जो आ जाएंगी आपकी चार बटा पाँच जो है इसके बराबर में आ जाएंगी, ठीक है, चार बटा पाँच जो है इसके बराबर आ जाएंगी। फिर आपको जो करना है वो आपको करना है कि उसकी वर्तमान आयु आपको कितनी मान लेनी है, उसकी वर्तमान आयु जो है आपको तीन एक्स और चार एक्स मान लेनी है, ठीक है। ये आपने मानी अजय की आयु है तीन एक्स और ये आपकी किसकी आयु है, ये आपके पास है विजय की आयु चार एक्स। अब आप ऊपर जो है इक्वेशन दी हुई है इसे आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। इसे आप सॉल्व करोगे तो आपके पास क्या आएगा, यहाँ आप मल्टीप्लाई कर दोगे, इसको यहाँ से मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, यहाँ पर आपका एक्स एक्स आ जाएगा। फिर आपके सॉल्व करोगे, ठीक है, पच्चीस आपका कितना आएगा, तीन को गुणा करोगे पाँच से, पाँच तीन पंद्रह एक्स हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर यहाँ पर पंजे पंजे पच्चीस हो जाएगा। दूसरी साइड आपका चार से चार को, ठीक है, चार को चार एक्स से करोगे सोलह एक्स आपका हो जाएगा, और चार को बीस से गुणा करोगे तो आपके पास बीस हो जाएगा, ठीक है। इक्वेशन सॉल्व करनी है, बाकी आपको कुछ नहीं करना है। अब आपको जो है ये दूसरी साइड लेके जाने हैं, सीधा यहाँ भी सॉल्व कर दो, ठीक है। सोलह में से पंद्रह निकालोगे तो एक्स आपके पास एक एक्स बचेगा, और बीस में से, ठीक है, या फिर पच्चीस में से बीस निकालोगे तो आपके पास कितना बचेगा, आपके पास पाँच बचेंगे। तो x की वैल्यू आपके पास क्या आ गई, x की वैल्यू आपके पास क्या है, पाँच है, x आपके पास पाँच है, ठीक है। और वर्तमान आयु क्या थी, तीन एक्स अजय की थी और चार एक्स जो थी वो विजय की थी। विजय की पूछी हुई है, ठीक है, x की वैल्यू x पुट दो, चार में पाँच, ठीक है, पाँच के बीस, x की वैल्यू हमारे पास पाँच थी, पाँच के बीस, ठीक है, बीस जो है ये किसकी आयु है, बीस, विजय की आयु बीस है। और अगर आपसे अजय की आयु पूछी होती तीन गुणा पाँच, पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह जो है ये किसकी आयु है, पंद्रह आपकी अजय की आयु है।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो आता है क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, एक छात्र परीक्षा में साठ अंक प्राप्त करता है और बीस अंकों से फेल हो जाता है, यदि उत्तीर्ण अंक चालीस प्रतिशत हो तो कुल अंक कितने हैं। वो साठ नंबर उसने लिए और बीस मार्क्स से वो रह गया, यानी टोटल पास होने के लिए जो उसे नंबर चाहिए थे वो टोटल थे अस्सी, और जो अस्सी हैं वो कितने नंबर के बराबर है। आपको पासिंग मार्क्स जो दिए हैं वो परसेंटेज में दिए हुए जो कि चालीस प्रतिशत के बराबर है। हमें चालीस प्रतिशत बराबर है किसके बराबर है, ये आपके अस्सी के बराबर है, ठीक है। हमारे चालीस प्रतिशत जो है किसके बराबर है, ये अस्सी के प्रतिशत के बराबर है। और प्रतिशत आप निकाल दोगे, ठीक है, चालीस का आप प्रतिशत खोल दोगे तो टोटल परसेंटेज जो है, ठीक है, टोटल नंबर जो है आपको ज्ञात हो जाएंगे। तो सौ चालीस का हमने प्रतिशत खोल दिया, ठीक है, ये कटता है काट दिए, जीरो से जीरो कट जाएगा, यहाँ से आपका दो से कट जाएगा, नीचे आपका पाँच आ जाएगा। पाँच को आप दूसरी साइड ले जाओगे और दो को यहाँ नीचे ले जाओगे तो दो से काट दो, ये आपका चालीस आ गया। यहाँ आप चालीस को पाँच से मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास दो सौ आ जाएगा। तो टोटल मार्क्स कितने चाहिए थे, टोटल मार्क्स जो थे एग्जाम में या फिर उस पेपर में जो थे वो दो सौ मार्क्स था, जिसमें चालीस परसेंट मार्क्स चाहिए थे और चालीस परसेंट कितने मार्क्स के बराबर थे, अस्सी मार्क्स के बराबर थे। क्वेश्चन नंबर चौंतीस आता है, चार तथा सोलह का माध्य अनुपात ज्ञात करें। तो माध्य अनुपात का जो फॉर्मूला होता है वो x की पावर दो बराबर है ए बी, ठीक है। ए यहाँ आपकी पहली पहली संख्या होगी, बी जो आपकी दूसरी संख्या होगी। तो पहले पर आपका चार है, दूसरे पर आपका सोलह है, ठीक है। तो सोलह को चार से मल्टीप्लाई करोगे आपके पास चौंसठ आ जाएगा। यहाँ पर x का क्या है, x की पावर दो है, यानी x की हम मान सकते हैं कि x स्क्वायर है, ठीक है, x स्क्वायर है। दूसरी साइड भी आपका x स्क्वायर आ जाएगा, x स्क्वायर से ये x स्क्वायर कट जाएगा और चौंसठ जो होता है ये किसका स्क्वायर होता है, ठीक है, या वर्ग होता है। चौंसठ जो होता है वो आठ का वर्ग होता है। तो x की वैल्यू कितनी आएगी, x वैल्यू आपके पास आठ। क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखते हैं। ये क्वेश्चन आपको दिए ही आपको सॉल्व करनी है। तो यहाँ पर आप चौदह लिख लो और इसे मल्टीप्लाई कर दो चौंसठ से, ये कितना हो जाता है, आपका आठ सौ छियानवे हो जाता है, ठीक है। आपके पास चौंसठ को आप मल्टीप्लाई करोगे चौदह से आठ सौ छियानवे आपके पास आ गया, ठीक है। अब आपको देखना है स्टार्टिंग में जीरो चार एक, ठीक है, तो पॉइंट के बाद कितनी जीरो है, तीन जीरो है, ठीक है, एक दो तीन, ठीक है। पॉइंट के बाद कितने नंबर है आपके, तीन नंबर है और तीन जीरो आपकी आ जाएंगी। उसके बाद आपको देखना है कि जो चौंसठ वाली है उसके साथ कितनी जीरो है, ठीक है। पॉइंट के बाद कितनी जीरो है, एक दो तीन चार, ठीक है, चार जीरो है, एक दो तीन चार। अब अब इसे सॉल्व कर लो, ठीक है, एक दो तीन, ठीक है, एक दो तीन ये आपका आ गया, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार और यहाँ पर पॉइंट आ गया। तो सही आंसर क्या होगा, डबल जीरो डबल जीरो आठ नौ छः, ठीक है, डबल जीरो डबल जीरो आठ नौ छः कौन सा है, ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर रहेगा। या फिर सीधा आप चौंसठ को चौदह से मल्टीप्लाई कर दो, आठ सौ छियानवे आ गया, और जितनी आपकी नीचे जीरो आएंगी उतने आप छोड़ के जो है वो ये लिख सकते हो। नेक्स्ट आपके पास दिया हुआ है आपको द्विघाती समीकरण सॉल्व करना है, x की पावर दो माइनस चार एक्स माइनस बारह इक्वल टू ज़ीरो। आपको पता होता है कि ये इक्वेशन आपको ओपन करनी है, आपको ऐसे नंबर लेने हैं, ठीक है, उसे आप प्लस करोगे या माइनस करोगे आपके पास जो आंसर आना चाहिए वो माइनस चार आना चाहिए, और ये जो है आपका किससे संबंधित होना चाहिए, और उन्हें गुना करके जो है, ठीक है, उन्हें गुना करके जो आपके पास आंसर आना चाहिए वो आपके पास बारह होना चाहिए। तो ऐसी क्वेश्चन क्या आती है, ये आपकी छः और दो होती है, ठीक है, और छः और दो होती है, और स्टार्टिंग में आपका माइनस होना चाहिए, ठीक है, माइनस प्लस, या फिर ये क्वेश्चन हो सकती है, या फिर माइनस माइनस टू हो सकती है, ठीक है, प्लस सिक्स प्लस टू हो सकती है, इस तरह हो सकती है, ठीक है। ये माइनस माइनस आपका प्लस हो जाएगा, ठीक है, माइनस माइनस प्लस हो गया, छः दूने आठ हो जाएगा, तो ये क्वेश्चन नहीं हो सकती, ठीक है। फिर आपकी आती है माइनस प्लस माइनस, ठीक है, ये क्वेश्चन हो सकती है कि छः दूने बारह होते हैं, ठीक है, ये सी आ गया आपका, छः दूने बारह तो आ गई, और माइनस छः में से प्लस दो निकालोगे तो माइनस चार आ जाएगा। तो क्वेश्चन क्या आएगी आपकी, इसे सॉल्व करोगे, ठीक है, इसे ओपन करोगे तो आपके पास आ जाएगा एक्स की पावर दो minus six plus two x, ठीक है, टू एक्स माइनस बारह। अब आप इनमें से कॉमन निकालो, ठीक है, यहाँ से आप x निकाल सकते हो, ठीक है, इन दोनों में से इस इक्वेशन में से आप x बाहर निकाल सकते हो, यहाँ से आप दो बाहर निकाल सकते हो। यहाँ से आपने x निकाला, एक x यहाँ अंदर आ गया, माइनस सिक्स, दूसरी साइड से आपने दो कॉमन जो है, ठीक है, दो कॉमन निकाल लिया, x आपका यहीं रहेगा, और यहाँ से आपने कॉमन निकाला, छः दूने बारह होते हैं, आपका जीरो आ जाएगा। ये दो, ठीक है, ये दो क्वेश्चन आ गई, इनमें से आप एक कॉमन निकाल लो तो आपके पास आ जाएगा x की पावर माइनस सिक्स, माफ करें माइनस सिक्स, तो x जो होगा x माइनस सिक्स और x प्लस दो, ठीक है, तो ये दो ओकेशन जी थी वो हमारे पर बनी थी और इसमें ही हमें आंसर देना है। तो माइनस सिक्स और प्लस दो, ठीक है, देखना आपको कुछ क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर ए में जो है माइनस सिक्स और प्लस टू है, ठीक है, यहाँ प्लस दो प्लस सिक्स और माइनस दो है, ये नहीं हो सकती, ये भी नहीं हो सकती, तो ऑप्शन नंबर ए जो है सही रहेगा। नेक्स्ट आपका आता है कि क्वेश्चन बोलता है एक अधिक कोणीय त्रिभुज के दोनों छोटे कोणों का योग क्या होगा। ये क्वेश्चन मैक्सिमम नहीं आता, पर ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर उनतालीस आता है, एक पिता अपने पुत्र से 20 वर्ष बड़ा है, पाँच वर्ष बाद पिता की आयु पुत्र की आयु से दो गुनी हो जाएगी। तो पिता और पुत्र की वर्तमान आयु आपको ज्ञात करनी है। माना पुत्र की आयु है एक्स और पिता की आयु कितनी मानेंगे, प्लस बीस, ठीक है। पुत्र की आयु जो है, ठीक है, पिता की आयु जो है वो पुत्र से कितनी बड़ी है, बीस वर्ष अधिक है। तो पिता पुत्र की आयु हमने कितनी मानी, एक्स मानी, तो पिता की आयु कितनी मानेंगे, एक्स प्लस बीस। फिर बोलता है कि पाँच वर्ष बाद, ठीक है, तो पाँच वर्ष यानी दोनों में पाँच पाँच वर्ष जो है आपके बढ़ जाएंगी कि पिता की आयु जो है वो पुत्र से दो गुनी हो जाती है, ठीक है, पुत्र से दो गुनी हो जाती है। तो दो गुनी किसकी हुई, पिता की हुई, ठीक है। पिता की आयु तो पहले ही दो गुनी है, तो ये दो गुना हम कहाँ करेंगे, पुत्र की आयु में कर देंगे। अब यहाँ इक्वल टू आ जाएगा, अब इसे सॉल्व करें तो आपका दो एक्स आ जाएगा प्लस दस इक्वल टू एक्स प्लस ये आपका कितना आएगा, ये आपका पच्चीस आ जाएगा, ठीक है। यहाँ आपका कितना आ गया, यहाँ आपका पच्चीस आ गया। अब आपको यहाँ से आप एक्स को दूसरी साइड ले जाओ, यहाँ पर का एक्स हो जाएगा, ठीक है। दो एक्स में से एक्स माइनस करोगे तो एक्स आपका पास बच जाएगा। अब यहाँ दस है, दस को दूसरी साइड लेकर जाओगे तो पच्चीस में माइनस करोगे तो आपके पास पंद्रह आ जाएगा। तो x की वैल्यू कितनी आ गई, आपके पास x की वैल्यू पंद्रह आ गई। और क्वेश्चन हमारे स्टार्टिंग में क्या थी कि पुत्र की आयु, ठीक है, पिता की आयु जो है पुत्र से बीस वर्ष अधिक है और पुत्र की आयु हमने x मानी थी जो कि हमारे पास पंद्रह है और पिता की आयु x प्लस बीस मानी थी, तो x हमारे पास है पंद्रह प्लस बीस, ठीक है, कितनी होगी पैंतीस। कितनी कितनी है, पुत्र की आयु पंद्रह है और पिता की आयु पैंतीस है, तो पंद्रह पैंतीस कहाँ देखना है, पंद्रह पैंतीस, पंद्रह पैंतीस ये आपका यहाँ पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन आपका ये है, ये आपको सॉल्व करना है, ठीक है, ये आपको सॉल्व करना है, ये आपका सॉल्व होगा किस तरह, इस तरह से, ठीक है। ये अंडर रूट है किसका, पॉइंट जीरो नौ का, और यहाँ पर अंडर रूट किसका है, पॉइंट जीरो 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 फोर का। इसे आप ओपन कर दो ब्रैकेट से, ठीक है, यहाँ से आपने ब्रैकेट हटाया, यहाँ से भी आपका ब्रैकेट हटाया, ठीक है। यहाँ आप कितने कितना जाएगा, एक दो, क्योंकि पॉइंट के पॉइंट के बाद कितने नंबर थे, दो नंबर थे। यहाँ पॉइंट के बाद कितने नंबर थे, चार नंबर थे, ठीक है। अब आप स्क्वायर हटा दोगे, ठीक है, नौ जो होता है किसका स्क्वायर होता है, ये तीन का स्क्वायर होता है, और आपका सौ जो होता है कितना स्क्वायर होता है, ये आपका दस का स्क्वायर होता है, और आपका चार का स्क्वायर कितना होता है, चार का जो स्क्वायर होता है वो दो का होता है, ठीक है। यहाँ आपका एक दस हजार, ठीक है, दस हजार जो होता है ये कितने का स्क्वायर होता है, दस हजार होता है आपका सौ का स्क्वायर होता है। तो आपके पास वैल्यू कितनी आ गई, वैल्यू जो है आपके पास कितनी है, दस की पावर तीन बटा दस भाग दो बटा सौ, ठीक है। अब इसे सॉल्व कर दो आप, ये आपके पास आएगा पॉइंट तीन भाग जीरो पॉइंट जीरो दो, ठीक है। अब इसे आप भाग करोगे तो कितना आएगा, ये आपके पास आएगा पॉइंट जीरो तीन भाग पॉइंट जीरो दो। यहाँ पर आंसर जो है इसमें दिया हुआ है, ठीक है। आंसर जो है आपको इस पॉइंट में दिया होता है, आंसर जो है आपका ऑप्शन नंबर ए जो रहेगा। नेक्स्ट आपका बताता है कि श्रृंखला आपको ज्ञात करनी है आठ, सताईस, चौंसठ, एक सौ पच्चीस, दो सौ सोलह और तीन सौ तैंतालीस। सबसे पहले मैं आपको बता दूं ये सभी जो है किसके स्क्वायर होते हैं, ठीक है। ये स्क्वायर में आपको दिया हुआ है, इसमें आपको कुछ भी नहीं करना, इसमें आपको स्क्वायर जो है वो ज्ञात करने हैं। सबसे पहले आपका आता है दो का क्यूब, ठीक है। दो का क्यूब जो होता है वो आपका आठ होता है, तीन का क्यूब सताईस होता है, चार का क्यूब चौंसठ होता है, पाँच का क्यूब एक एक सौ पच्चीस होता है, छः का कितना होता है, छः का आपका दो सौ सोलह होता है, और सात का क्यूब कितना होता है, सात का क्यूब आपका कितना होता है, ये आपका तीन सौ तरतालीस। तो आठ का जो क्यूब होता है वो कितना होता है, आठ का क्यूब आपका होता है पाँच सौ बारह, और नौ का क्यूब कितना होता है, नौ का क्यूब होता है सात सौ उनतीस, और दस का आपको पता होगा एक हज़ार होता है। तो नेक्स्ट जो आपके पास पहली कितनी आएगी, आठ का क्यूब होता है आठ सौ बारह। तो ऑप्शन नंबर सी जो है सही रहेगा। ये क्वेश्चन एग्जाम में नहीं पूछी जाती, ये इसमें नहीं सॉल्व कराऊंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, बोलता है एक संख्या का वर्ग डैश अंक के साथ समाप्त नहीं हो सकता, ठीक है। एक संख्या का वर्ग जो है वो डैश अंक के साथ, ठीक है, कौन सी अंक के साथ जो है समाप्त नहीं हो सकता, तो तीन अंक के साथ, ठीक है, तीन अंक के साथ नहीं समाप्त हो सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है नौ व्यक्ति किसी काम को पच्चीस दिन में पूरा करते हैं, उस काम को पंद्रह व्यक्ति कितने दिन में काम करेंगे। यह फॉर्मूला लगता है M one D one W two upon M two D two W one, ठीक है। काम यहाँ पर एक है, ठीक है, दोनों काम आपका एक आएगा। यहाँ पर एम जो है आपके क्या है, आदमी है, डी के आपके पास दिन है, दोनों पुट कर दो, नौ गुना पच्चीस गुना आपको जो है वो क्या क्या याद करना है, आपको दिन याद करना है, यानी काम जो है आपके पास एक है, दोनों तरफ जो है आपके पास काम जो है वो एक एक है। यहाँ पर आपको कितने दिन याद करने हैं, डी टू याद करना है, और यहाँ पर आपको कितने दिए हुए हैं, आदमी जो है दूसरी साइड पंद्रह दिए हुए हैं। यहाँ आप सॉल्व कर दो, ये आपके कितने से कट जाएगा, ये आपका पाँच से कट जाएगा, पाँच तिया पंद्रह होते हैं, पाँच बजे पच्चीस होते हैं, ठीक है। फिर आपका तीन से कट जाएगा, तीन तिया नौ होते हैं, ठीक है, तीन तिया नौ होते हैं, पाँच यहाँ पर आपका पाँच है, पाँच को मल्टीप्लाई करोगे तीन से तो पंद्रह आपके पास जो है वो डी टू आ जाएगा, यानी दिन जो है आपके पास पंद्रह लगेंगे, यानी इसका सही आंसर क्या आएगा, पंद्रह जो है इसका सही आंसर आएगा।